नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही नहीं, देश को भी सावधान हो जाना चाहिए, सतर्क हो जाना चाहिए। कुछ बड़ा होने वाला है और इसके संकेत श्रीमान राहुल गांधी ने चुनाव प्रचार के दौरान ही दे दिए थे। उन्होंने कहा था कि अगर तीसरी बार ये सत्ता में आ गए और इन्होंने अगर कुछ बदलाव करने की कोशिश की, नाम लिया था इन्होंने संविधान का, तो कहा था कि देश में आग लगने वाली है। अग्निवीर को लेकर के राहुल गांधी ने दो जून, दो, दो जुलाई को लोकसभा में जिस तरीके से अपने भाषण को फोकस करते हुए एक फेक नेरेटिव चलाने की कोशिश की, जिसका रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी प्रतिवाद किया खड़े होकर के, और इसके बाद भी राहुल गांधी जब नहीं माने और ये कहते रहे कि अग्निवीरों को न शहीद का दर्जा दिया जा रहा है और ना ही उनको मुआवजा मिल रहा है, बल्कि यूज एंड थ्रो की तरह उन्हें इस्तेमाल किया जा रहा है, उनको मजदूर की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, तो गृह मंत्री अमित शाह ने भी खड़े होकर के राहुल गांधी का विरोध किया और यहां तक चेतावनी दी और चुनौती दी कि जो आप कह रहे हैं उसके साक्ष्य सदन के पटल पर रखिए, नहीं तो पूरे देश से माफी मांगिए। क्या कहा था राजनाथ सिंह ने और क्या कहा था अमित शाह ने, वो भी मैं आपको सुनवाने वाला हूं, उसका विजुअल दिखाने वाला हूं। लेकिन इस बीच एक बड़ी घटना हो गई है और बड़ी घटना ये है कि राहुल गांधी ने एक वीडियो जारी किया है और जो इन्होंने वीडियो जारी किया है सोशल मीडिया पर, उसका जवाब अब सेना ने भी दे दिया है। सेना के एडीजीपीआई की तरफ से स्टेटमेंट आया है और उन्होंने राहुल गांधी जो फिर से फेक नेरेटिव फैलाने की कोशिश कर रहे हैं कि पंजाब के एक अग्निवीर जो शहीद हुआ था उसके परिवार को कुछ मिला ही नहीं है, उस शहीद के अग्निवीर के पिता ने ही टाइम्स ऑफ इंडिया से बातचीत में ये माना कि 48 लाख रुपया तो उसको मिल चुका है। उसने ये भी माना कि पंजाब सरकार से हमें मिला है, कुछ मिला है, मतलब 1 करोड़ मिला है, जो सोशल मीडिया में भी है और जो खबरों में भी है। इसके अलावा एडीजीपीआई का ये बयान भी आ गया है कि अभी पुलिस वेरिफिकेशन के बाद उनको और धनराशि जारी की जानी है। कुल मिलाकर के 1 करोड़ सड़सठ लाख रुपया उसके परिवार को दिया जाना है। इसके बावजूद अगर अग्निवीर पर राहुल गांधी की सुई अटकी हुई है और वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह की छवि को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि प्रधानमंत्री को भी सतर्क हो जाना चाहिए, देश को भी सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि ये जो सैनिकों के परिवार हैं, जो अग्निवीर के परिवार हैं, उनको एक तरीके से उकसाने और भड़काने की कोशिशें हो रही हैं। और ये कोशिशें क्यों हो रही हैं, ये भी मैं इस प्रोग्राम में बताने वाला हूं। लेकिन 2 जून का जरा राजनाथ सिंह का प्रतिवाद और राजनाथ सिंह ने क्या कहा, जरा उसको ध्यान से सुनिएगा, और अमित शाह ने क्या कहा इनके भाषण पर कि अग्निवीर को जो है वो यूज एंड थ्रो के रूप में एक मजदूर की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, यानी उनको, उनके परिवार वालों को भड़काने की चेष्टा की जिस भाषा का इन्होंने यूज किया है पार्लियामेंट के भीतर, और मुआवजा नहीं दिया जा रहा है, ये भी उन्होंने कहा कि मैं पंजाब गया था और मैं एक अग्निवीर के परिवार से मिला था और उन्होंने बताया कि उनको मुआवजा नहीं मिला है। इस पर राजनाथ सिंह और अमित शाह का जरा बयान सुनिए।
अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, मैं
एक आदमी सब पर भारी, एक आदमी पूरे बीजेपी कैबिनेट में भारी।
अध्यक्ष महोदय, मैं नेता प्रतिपक्ष से अनुरोध करना चाहूंगा, गलत बयानी करके सदन को गुमराह करने की कोशिश न करें।
नहीं सर, गलत नहीं है सर, गलत नहीं है सर,
मैं यह स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि युद्ध के दौरान अथवा सीमाओं की सुरक्षा के दौरान यदि हमारा कोई अग्निवीर का जवान शहीद होता है तो उसके एक करोड़ रुपए की धनराशि सहायता के रूप में उसके परिवार को मुहैया कराई जाती है।
गलत नहीं है सर।
इस प्रकार की गलत बयानी से सदन को गुमराह करने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए संसद महोदय। अध्यक्ष महोदय।
स्पीकर सर, स्पीकर सर देखिए, स्पीकर सर देखिए, राजनाथ सिंह जी की एक राय है, मेरी एक राय है, सच्चाई अग्निवीरों को मालूम है, हमें बोलने की जरूरत नहीं है। अग्निवीर को किस चीज का सामना करना पड़ता है, शहीद का दर्जा मिलता है या नहीं मिलता है, कॉम्पनसेशन मिलता है नहीं मिलता है, पेंशन मिलती है नहीं मिलती है, वो उसको मालूम है।
मेरा पॉइंट ऑफ ऑर्डर है, पॉइंट ऑफ ऑर्डर है मान्यवर। अब सदन के सामने दो स्टेटमेंट हुए, एक हुआ विपक्ष के नेता का, दूसरा हुआ माननीय राजनाथ सिंह जी का, रक्षा मंत्री जी का। ये कहते हैं कि एक करोड़ रुपया नहीं मिलता है। श्री राजनाथ सिंह ने अधिकृत रूप से कहा कि मारे जाने वाले अग्निवीर को जो शहीद होता है उसको एक करोड़ रुपया दे, मिलता है। उनको फैक्चुअल पोजीशन सदन पर रखनी चाहिए मान्यवर। ये सदन झूठ बोलने की जगह नहीं है मान्यवर, यहां सच बोलना चाहिए। और अगर, और अगर ये नहीं रखते हैं तो उनको ये सत्यापन नहीं करते अपने स्टेटमेंट का, तो उनको सदन और देश से और अग्निवीरों से माफी मांगनी चाहिए मान्यवर।
अग्निवीर की, अग्निवीर की सच्चाई मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे रखी है और राजनाथ सिंह ने, जी ने भी कहा है, जो रियलिटी है वो हिंदुस्तान की सेना को मालूम है, वो अग्निवीरों को मालूम है। उनके कहने से या मेरे कहने से कोई फर्क नहीं पड़ता, सच्चाई तो उनको मालूम है। उनको।
ये सीन क्रिएट हुआ था 2 जुलाई को लोकसभा के भीतर और गृह मंत्री ने तो चुनौती दे दी थी कि आप सत्यापित करिए जो कुछ आप कह रहे हैं, नहीं तो पूरे देश से और अग्निवीर से, अग्निवीर के परिवार वालों से माफी मांगिए। लेकिन पिछली शाम को, बुधवार की शाम को, राहुल गांधी ने फिर एक वीडियो जारी कर दिया और इस वीडियो में इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है कि सत्य की रक्षा हर धर्म का आधार है, लेकिन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने शहीद अग्निवीर के परिवार को सहायता मिलने के बारे में संसद में झूठ बोला।
उनके झूठ पर शहीद अग्निवीर अजय सिंह के पिता ने खुद सच्चाई बताई है। रक्षा मंत्री को संसद, देश, सेना और शहीद अग्निवीर अजय सिंह के परिवार से माफी मांगनी चाहिए। अब ये आ गए हैं इस स्तर पर कि इन्होंने अपने पंजाब के कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं को लगाया, उस अग्निवीर अजय सिंह के परिवार में गए और वहां कैमरे के सामने बैठा करके उनके पिता का बयान रिकॉर्ड किया और उसको सोशल मीडिया पर जारी किया। इसके बावजूद कि इनके इस वीडियो के बाद सेना की तरफ से स्पष्टीकरण आया। सेना ने बताया कि उनको ऑलरेडी अट्ठानवे लाख रुपया दिया जा चुका है। ये सेना का अधिकृत बयान है कि अजय के पिताजी को, उनके परिवार को अट्ठानवे लाख दिया जा चुका है और सड़सठ लाख और दिया जाना है पुलिस वेरिफिकेशन के बाद। तो राजनाथ सिंह ने जो कहा था कि अग्निवीर अगर शहीद हो जाए तो उसके परिवार को एक करोड़ रुपया दिए जाने का प्रावधान है, उसमें कैसे झूठ हो गया? यानी उनको एक करोड़ से ज्यादा रुपया मिलने वाला है जो राजनाथ सिंह ने कहा। इसके बावजूद अगर राहुल गांधी अभी भी ये कह रहे हैं कि राजनाथ सिंह को ही उल्टे माफी मांगनी चाहिए, तो आप समझ जाइए कि अग्निवीर मामले को इस तरीके से तूल देना, एक मुहिम के तौर पर आगे बढ़ाने की कोशिश करना, ये एक बहुत बड़ा षड्यंत्र हो सकता है, साजिश हो सकती है। सुनिए राहुल गांधी ने अपने वीडियो में क्या कहा है।
में अपने भाषण में मैंने कहा, सत्य की रक्षा हर धर्म का फाउंडेशन है। जवाब में राजनाथ सिंह जी ने शिवजी की फोटो के सामने पूरे हिंदुस्तान को, देश की सेना को और अग्निवीरों को कॉम्पनसेशन के बारे में झूठ बोला। मैंने अपने भाषण में कहा था, मेरी बात मत सुनिए, उनकी बात भी मत सुनिए, अग्निवीर के परिवारों की बात सुनिए।
कोई सहूलत नहीं मिली ना सेंटर गवर्नमेंट, पंजाब सरकार ने दी हमें, चलो जो भी है बनता हक, तो सेंटर गवर्नमेंट ने कुछ नहीं दिया हमें। बोलते आएंगे पैसे, इलेक्शन आ रहा है, वो आ रहा है, ना जाने कब आएगा।
शहीद अजय सिंह जी के पिता ने मेरे और रक्षा मंत्री।
आपने ध्यान से सुना एक लेडी को, वो लेडी क्या कह रही है? वो लेडी कह रही है कि पंजाब गवर्नमेंट से मिला है और पता नहीं सेंट्रल गवर्नमेंट से कब मिलेगा, और ये कह रहे हैं कि इलेक्शन आ रहा है, इलेक्शन आ गया है, यानी इलेक्शन की वजह से कुछ डिले है। लेकिन जो सेना की तरफ से बयान आया है उसमें कहा गया है कि पुलिस वेरिफिकेशन के बाद उनको बाकी की धनराशि दे दी जाएगी और अट्ठानवे लाख रुपया ऑलरेडी उनको दिया जा चुका है। इसके बावजूद चूंकि पार्लियामेंट में खड़े होकर के राहुल गांधी ने अग्निवीर के बारे में, उनको दिए जाने वाले मुआवजे के बारे में काफी गलत बयानी कर दी थी, तो अब ये अपने आप को सही सिद्ध करने की कोशिश कर रहे हैं। और राजनाथ सिंह, जिन्होंने केवल ये कहा था कि अग्निवीर के परिवार वालों को शहीद होने पर एक करोड़ रुपए का मुआवजा दिया जाता है, उनको ये झूठा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। राजनाथ सिंह ने ये नहीं कहा था अपने बयान में कि हमने अजय के परिवार को एक करोड़ रुपया दे दिया है, ये नहीं कहा था। उन्होंने कहा था कि अग्निवीर के परिवार वालों को अगर अग्निवीर शहीद हो गया है तो एक करोड़ रुपया देने का प्रावधान है। और वो इलेक्शन की वजह से अगर कुछ डिले हुआ है और उनको पूरा एक करोड़ नहीं मिला है, लेकिन सेना कह रही है कि अट्ठानवे लाख रुपया ऑलरेडी मिल चुका है। और टाइम्स ऑफ इंडिया में भी उसके पिता ने ये माना था कि हमें अड़तालीस लाख रुपया तो मिल चुका है। इसको अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कि उनको अट्ठा अड़तालीस लाख रुपया तो सेना की तरफ से मिल चुका था, यूनिट की तरफ से मिल चुका था। यानी बाकी का जो पैसा है वो अंडरवे है और वो उनको मिलना ही है, जितना भी एक करोड़ सड़सठ लाख के आसपास। लेकिन इस बीच नए सिरे से इसको गति देने की कोशिश करना, आगे बढ़ाने की कोशिश करना, डिफेंस मिनिस्टर को झूठा बताना, डिफेंस मिनिस्टर को झूठा बताने का मतलब आप मोदी सरकार को एक तरीके से झूठा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। सेना के तरफ से क्या कहा गया है, जरा इस खबर में आप देख लीजिए। इसमें कहा गया है कि लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने बुधवार को आरोप लगाया था कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संसद में शहीद अग्निवीरों के परिवारों को मुआवजे के मुद्दे पर झूठ बोला था। उन्होंने कहा था कि इसके लिए उन्हें माफी मांगनी चाहिए। इस मामले में अब भारतीय सेना के एडीजीपीआई का बयान सामने आया है। इसमें कहा गया है कि सोशल मीडिया पर कुछ पोस्टों से पता चला है कि अग्निवीर अजय कुमार के परिजनों को मुआवजा नहीं दिया गया है, जिन्होंने ड्यूटी के दौरान अपनी जान गंवा दी थी। इसके बाद उन्होंने क्या कहा है?
उन्होंने ये कहा है आगे कि इंडियन आर्मी अग्निवीर अजय कुमार द्वारा किए गए सर्वोच्च बलिदान को सलाम करती है। उन्हें अंतिम विदाई पूरे सैन्य सम्मान के साथ दी गई थी। साथ ही कहा कि अग्निवीर अजय के परिजनों को पहले ही अठानवे लाख उनतालीस हजार रुपए का भुगतान किया जा चुका है। एडीजी पीजीपीआई ने कहा कि अग्निवीर योजना के प्रावधानों के अनुसार लगभग सड़सठ लाख रुपए की आर्थिक सहायता और अन्य लाभ पुलिस सत्यापन के बाद भुगतान किए जाएंगे। कुल राशि लगभग एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए होगी। बयान में इस बात पर जोर दिया गया कि शहीद हुए सैनिकों के परिजनों को मिलने वाली आर्थिक सहायता का भुगतान जल्दी से जल्दी किया जाएगा। यानी सेना कह रही है कि अट्ठानवे लाख रुपया उसको दिया जा चुका है। और राहुल गांधी ने जो बयान जारी किया है आज वीडियो में, उसमें शहीद अजय के पिताजी को सामने बैठा करके फिर से उनका बयान रिकॉर्ड करके इन्होंने अपने इस वीडियो को जारी किया है, उसको आधार बनाया है। यानी शहीद के पिता को भी इस पूरे विवाद में और अपने को जस्टिफाइड करने के लिए और इस मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए और मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए, डिफेंस मिनिस्टर को बदनाम करने के लिए इन्होंने अब शहीद के पिताजी को भी मोहरा बनाने की कोशिश की है। आगे सुनिए।
ये बयान दिया है।
ਜੋ ਰਾਜਨਾਥ ਨੇ ਕੱਲ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਕਿ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭੇਜ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਆਇਆ ਹਾਲੇ ਤੱਕ।
क्या राजनाथ सिंह ने ये कहा था कि हम उनके परिवार को एक करोड़ दे चुके हैं? या राजनाथ सिंह ने ये कहा था कि अग्निवीर के परिवार वालों को एक करोड़ रुपया दिया जाता है? यही आप इस बयान में ट्विस्ट देख लीजिए और इसके पीछे की साजिश को जरा इसकी कल्पना करिए।
ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਬਹੁਤ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾ ਰਿਹਾ ਸਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੰਗਾਮਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣਦੀ ਜੋ ਸਹੂਲਤਾਂ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਅਗਨੀਵੀਰ ਯੋਜਨਾ ਬੰਦ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ,
अग्निवीर योजना बंद होनी चाहिए, ये शहीद का पिता कह रहा है जिसका बेटा ऑलरेडी अग्निवीर में भर्ती हो चुका था। ये किसकी जबान है कि अग्निवीर योजना बंद होनी चाहिए? ये राहुल गांधी की जबान है, ये कांग्रेस की जुबान है, ये विपक्षी दलों के नेताओं की जबान है कि अग्निवीर योजना को हम बंद कर देंगे अगर सरकार में आए। और वही बात अजय के पिताजी के मुंह में डाल करके इन्होंने कहलवाई है इस वीडियो में।
ਰੈਗੂਲਰ ਭਰਤੀ
रक्षा मंत्री जी ने संसद में शहीद अजय सिंह जी के परिवार से, अग्निवीरों से, सेना से और देश के युवाओं से झूठ बोला है। रक्षा मंत्री जी, आप इन सबसे माफी मांगिए। डरो मत, डराओ मत, सत्यमेव जयते।
आप क्या समझते हैं राहुल गांधी ये सब क्यों कर रहे हैं? इसके पीछे एक बड़ी वजह है। हर दसवां जवान सेना का, तीनों सेनाओं में हर दसवां जवान हरियाणा से होता है। हरियाणा में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, दो ढाई महीने के भीतर वहां चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, चुनाव की घोषणा हो जाएगी। हरियाणा और महाराष्ट्र में पहले हो जाएंगे और इधर जम्मू कश्मीर में भी उसके साथ हो सकते हैं सितंबर में, और झारखंड और दिल्ली में थोड़ा सा डिले होंगे। लेकिन हरियाणा जहां से बहुत बड़ी संख्या में सेना में भर्ती होती है, ये उसको एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। मोदी जी को नहीं भूलना चाहिए, भारतीय जनता पार्टी को नहीं भूलना चाहिए। लोकसभा चुनाव में भी ये जो अग्निवीर का मसला था, इस पर हरियाणा, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश तीनों जगह ये भारतीय जनता पार्टी को ऑलरेडी बड़ा नुकसान पहुंचा चुके हैं। जिस हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में 10 की 10 सीटें जीती थी, वहां 5 सीटों का नुकसान किया जा चुका है। वो जो 13 महीने का किसान आंदोलन था, तथाकथित किसान आंदोलन था, उसकी वजह से भी, अग्निवीर मामले में भी लगातार ये लोगों को बरगला रहे हैं, उकसा रहे हैं, भड़का रहे हैं। अगर समय रहते मोदी सरकार ने इनकी इस मुहिम की हवा नहीं निकाली और इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की, तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि देर हो जाए और चिड़िया खेत चुग जाए। एक ट्वीट मेरे सामने आया है, जरा सुनिए, देखिए। अनुपम मिश्रा जो मेरे साथ प्रोग्राम्स में भी जुड़ते रहे हैं, उनका कहना है कि ये बहुत गंभीर मामला है। राहुल गांधी अग्निवीर अजय सिंह के पिता से कैमरे पर कहलवा रहे हैं कि उन्हें अपने बेटे की शहादत के बाद कोई मुआवजा नहीं मिला। सेना ने एक बयान जारी करके बताया कि करीब 1 करोड़ मुआवजा दिया जा चुका है और 65 लाख और दिया जाएगा। टाइम्स ऑफ इंडिया से बात करते हुए अजय सिंह के पिता ने पहले ही 48 लाख की पहली किस्त मिलने की बात कही थी। यदि राहुल फिर से गलत बयानी कर रहे हैं तो इन पर मुकदमा चलना चाहिए।
अब ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर है कि सदन में उन्होंने जो कहा था कि जो फेक नेरेटिव फैला रहे हैं और फेक नेरेटिव का स्रोत कौन है, अब तो उनको ये भी पता चल गया होगा। तो उनको अब कड़े तेवर दिखाने हैं, कड़ी कार्रवाई करनी है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।